तो पिछले वीडियो में आप लोग नेखा था मांज़र कुर्णट का दिर्श सिig और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को दिखाऊँगा द्थूतला भवानी वाटर फ्वाल सासा राम विहार तो जिस परकर पिछले वीडियो में यानि कि मांजर कुंट वाले वीडियो में आप लोग ने जितना प्यार दिखाया आशा करते हैं कि इस वीडियो में भी आप लोग उतना ही प्यार दिखाये बिहार बात जब बिहार के आती है तो लोगों के मुलें बस एकी सवाल आता है कि भिहार में क्या है तो आज के इस वीडियो के ज़़ी मैं उन्ह लिए दिखाना चाहता हूं गिभी हार में आखिब क्या है तो वीडियो पूरा चरूर देखें मांजर कुर्ण घुमने के बाद हम लोग निकल चुके थे तुटला भवानी की ओर और इसकी दूरी मांजर कुर्ण से लगवग 20 से 25 किलो मिल थी रास्ता काफी अच्छा था कोई पड़िशानी नाम की चीज नहीं थी हम और हमारे दोस्त अराम से जा रहे थे मंजर कट रही थी दीने थी और मौसम भी काफी अच्छा था आश्मान में नीदे बादल चाय हुए थे ठंडी ठंडी हवाई चल रही थी तो शफर करने में भी मजा आ रहा था चाड़ो तरब बस पहारी पहार और ये द्रिश्च देखकर तो मन पुड़ा गदगद हो उठा था चाड़ो तरब बस अड़ियाली हेतों में हड़े हड़े पौधे जेखकर तो लगड़ा था जैसे मानो कहां आगे ये बिहार है ये मुझे विश्वासी दी पूड़ा थ जितना लोग कहते हैं कि भिहार में क्या है बिहार आसा है एक बढ़ बिहार आकर भूम में यह पता जल दाएगा विए हार कैसे है कि आखेंगे तुटला भावानि जैसे हैं कि आप को 18 पास नहीं जाओ नहीं को जूम करतोर देखते हैं फो जार लोत नस्दिक को दिखाएंगों आप इस बीकित्त यश् impression Dello बहुत सारी गाड़िया बहुत सारे लोग यहां प्याद हुए है जहरना के पास जाने का रास्ता काफी कठीन था चोटे चोटे पत्थरों पे चर्चर कर जाना पड़ता था वह भी संभल के क्योंकि पत्थर पे जो होड़ा काई लगा रहता है अब काई तो आप लोग समझती होगे कि क्या होता है तो संभल संभल कर पैर रखना पड़ता था और आगे बढ़ना पड़ता था तो कि इधर का रास्ता जो है वो पत्थर वाला ही रास्ता था जैसे आगे बढ़ रहे था ना वासवास हम लोग उत्सुक्ता भी बढ़ रहे थी लगणा तक कब जरने के पास जाएं कब जरने के पास जाएं और जरना का जो आवास था ना वो कानों में अभी तक गुंज़रे गए धीर किता है भाई और मांजर कुर्ण की ज dir reality का बু लेकिन मांजर कुर्ण से ज्यादा व्यलता है शंडे होने के कारण यहां काफी विलता लोग अपने अपने घरनंसे फैकनिक मनाने पहुंच लहे थी लोग अपने हुड़ों से क्यक्स को पहुंच रहे अब यहां से सुरू होगा असली मज़ा तो वीडियो को पूरा जरूर देखेंगा झाल जरूर देखेंगा गिछ झाल बहां से सान और वीड मांचार पूर देखेंगा आहाला जर देखेंगा आहाला जरूर देखेंगा झाल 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 कि अब भीड देखने कितना नहाने वाला का ताफी ज्यादा भीड है यार घड़ी द्वार का लगड़ा की घड़ी द्वार के गांगा नदी है कि नहाने का तो नहा लिए जर्णा का मज़ा मिले लिए लेकिन बाद में जो गर्मी परनी शुरू हुई हम लोग को इस हालत मिले गया गी हम लोग को तॉलिया रखे अपने शर्ण को बचाना पड़ा टो कि गर्मी काफी जाधा बढ़ गई तो और नहाना नहाना सब बरावर हो चुका था है नत्ןया फटने पानी है तो कि गर्मी एतना ज्यादा पढ़ने लगी थी पुरा पशी ना तपक ימज falar ie पद गर्मी है ऑपर दोप आ भी तो अज के इस वीडियो को एतना इतना ही रखते हैं I hope आपको वीडियो अच्छा लगा अगर विडियो अच्छा लगौत कमेंट करके बताए कि आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा और वीडियो को लाइक करना नहीं दिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो चैनल को सब्स्राइब तो करीं दिजेगा और वीडियो उन लोगों को सेर कीजिए जो लोग आप से कहते हैं कि बिहार में हैं ही क्या उनको ये वीडियो सेर करके दिखा देजिए कि बिहार में क्या है चले मिलते हैं अगले बार फीड़े काई से धामा के दाल वीडियो के साथ अपते के लिए ख़र में रहे हैं सुरक्षित रहे हैं बाबाई